नमस्कार दोस्तों, फाइनली ब्रह्मोस मिसाइल जो कि भारत और रशिया के द्वारा ज्वाइंटली डेवलप किया गया था, इसको भारत में मैन्युफैक्चर किया जाएगा। और इसके लिए आप देख पाओगे यहां पर जो Rajnath Singh जी हैं उन्होंने Foundation स्टोन ले कर दिया है लखनऊ में। ये आप देख पाओगे, Rajnath Singh lays foundation of BrahMos unit defence technology centre in Lucknow. तो ये डिफेंस टेक्नोलॉजी सेंटर क्या है, ब्रह्मोस यूनिट क्या है, यहां पर क्या-क्या मेन फीचर्स हैं और साथ ही साथ Uttar Pradesh के अंदर जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है डिफेंस से रिलेटेड उसकी क्या चर्चा हो रही है, वो सब कुछ हम देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। अभी जस्ट एक दो दिन पहले डिफेंस मिनिस्टर Rajnath Singh ji के द्वारा जो Foundation स्टोन है defence technology and test centre का, एक ये सेंटर हो गया और इसके साथ साथ वहां पर जो एक सेंटर है specifically related to BrahMos manufacturing centre, वो भी आपका यहां पर स्टैब्लिश किया गया है। तो बहुत ही जल्द इसका प्रोडक्शन वगैरह स्टार्ट हो जाएगा लखनऊ में, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले मैं यहां पर बात करना चाहता हूं defence technologies and test centre के बारे में। ये अपने आप में एक state of the art technology के माध्यम से बनाया जा रहा है और इसकी वजह से क्या होगा, देश के अंदर स्पेशली ये लखनऊ में क्योंकि हो रहा है तो लखनऊ में डिफेंस और एरोस्पेस से रिलेटेड जो मैन्युफैक्चरिंग है उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर टोटल 6 सब सेंटर्स बनाए जा रहे हैं। इसके नाम आप देख सकते हो, deep tech innovation, startup incubation centre, design and simulation को लेकर एक सेंटर बनाया जा रहा है, टेस्टिंग को लेकर एक सेंटर बनाया जा रहा है। इस तरह से टोटल 6 सेंटर आपको देखने को मिलेंगे। और इसीलिए बताया गया है कि ये सेंटर बनाने की वजह से क्या होगा कि जितनी भी फैसिलिटीज चाहिए डिफेंस को मैन्युफैक्चर करने के लिए, डिफेंस इक्विपमेंट को मैन्युफैक्चर करने के लिए, वो इन सभी 6 सब सेंटर्स के माध्यम से जल्द से जल्द हो पाएगा। इंडक्शन टाइम यहां पर, अ, कम होगा, टर्न अराउंड टाइम कम हो जाएगा। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। अब यहां पर जहां तक बात है ब्रह्मोस मैन्युफैक्चरिंग सेंटर की, वो करीब 200 एकड़ लैंड यहां पर जो Uttar Pradesh सरकार है उन्होंने एलोकेट कर दिया है लखनऊ के अंदर। और ये भी again state of the art facility बनाई जा रही है ताकि बड़े पैमाने पर जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो उसको बनाया जा सके। इसके बारे में हम और जानें उसके पहले मैं चाहता हूं कि ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में जल्दी से हम देख लेते हैं। देखो ब्रह्मोस, इसका नाम आपको पता है, भारत के अंदर ब्रह्मपुत्रा रिवर और जो, अ, रशिया में मॉस्कवा रिवर है उन दोनों के नाम से आता है, ब्रह्मोस बन जाता है। ये एक प्रकार का क्रूज मिसाइल है, ध्यान रखिएगा, मतलब कि क्रूज का जो ट्रेजेक्टरी है वो पैरेलल होता है अर्थ के। जो, जो आपका बैलिस्टिक मिसाइल है वो कुछ यूं इस तरह देखने को मिलता है, लेकिन ये आपका काफी लो लेवल पर जाता है और एनिमी का जो रडार है उसको ब्रीच कर सकता है। और इसके अलावा ये सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, ध्यान रखना है, 2.8 टाइम जो स्पीड ऑफ साउंड है, मैक हम जिसको कहते हैं, वो आपको देखने को मिलेगा। भारत में सबसे पहले इंडियन नेवी के पास इसको लाया गया था 2005 में, वॉरशिप्स में स्टैब्लिश किया गया था। सरफेस टू एयर है, ध्यान रखिएगा, सरफेस टू एयर मिसाइल है ये आपका। फिर आगे चलकर आर्मी ने इसको 2007 में इंडक्ट कर लिया, लेकिन पहली बार ऐसा, पूरे विश्व में पहली बार ऐसा हुआ था कि एक फाइटर जेट के माध्यम से एक सरफेस टू सरफेस अटैक मिसाइल को फाइटर जेट के माध्यम से लॉन्च किया गया था मैक 2.8 के स्पीड से। तो ये पहली बार देखने को मिला था और इंडियन एयरफोर्स में भी इसको जो है इंडक्ट कर लिया गया है। लेकिन यहां पर एक चीज ध्यान रखना है, लखनऊ में ये जो पूरा सेंटर बनाया जा रहा है वो ब्रह्मोस एनजी का बनाया जा रहा है। एनजी का मतलब है नेक्स्ट जनरेशन, मतलब ये एडवांस्ड वर्जन आप कह सकते हो ब्रह्मोस का, जो कि ये मैन्युफैक्चर किया जाएगा भारत में। एडवांस्ड किस तरह से है, इसका साइज स्मॉलर है, कम, कम वेट का है, लाइटर है, स्मार्ट डायमेंशन है इसके अंदर। और इसकी वजह से क्या होगा कि जितने भी मॉडर्न मिलिट्री प्लेटफॉर्म हैं जितने भी प्रकार के, वहां पर इसको आसानी से डिप्लॉय किया जा सकता है, चाहे कोई भी फाइटर जेट हो। जैसे कि मान के चलो रफाल आया है, उसके अंदर डिप्लॉय करना है, कहीं पर भी करना है, उसको हम कर सकते हैं। और इसकी वजह से जो भारत की मॉडर्न कॉम्बैट कैपेबिलिटी है उसमें आपको कुछ ही वर्ष के अंदर काफी बड़ा इजाफा देखने को मिलेगा। इसके अलावा क्वेश्चन आता है कि कब इसका प्रोडक्शन स्टार्ट होगा। इनफैक्ट बताया जा रहा है कि बहुत ही जल्द इसका प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया जाएगा। रिसर्च एंड डेवलपमेंट वर्क इन सभी सेंटर्स पर जारी है और अगले तीन साल में हंड्रेड ब्रह्मोस मिसाइल यहां पर बनाने की प्लानिंग की जा रही है। और इसकी वजह से एक और बेनिफिट ये होगा कि जब इस तरह का माहौल क्रिएट होता है किसी भी रीजन में, तो उसकी वजह से बाकी के भी जो सेक्टर्स हैं, इंडस्ट्रीज हैं, उनको बड़ा फायदा होता है और, और ज्यादा वो अट्रैक्ट होने लगते हैं। तो हो सकता है और ज्यादा डिफेंस से रिलेटेड जो कंपनीज हैं वहां पर अट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएं और एक प्रकार का हब बनने लगेगा लखनऊ और जितना भी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी काफी बेहतर होगा। 500 इंजीनियर्स एंड टेक्निकल पीपल को डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा और इसके अलावा 5000 पीपल को इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और इसके माध्यम से, इस सेंटर के माध्यम से और दस हजार लोगों को काम मिल सकता है, ऐसा बताया गया है। तो ये फाउंडेशन स्टोन ले करने के बाद जो Rajnath Singh ji हैं उन्होंने इसके बारे में फर्दर कहा। उनका ये कहना था कि ये बनाने का हमारा, हमारा देश का मकसद किसी को अटैक करना नहीं है। बेसिकली भारत ने आज तक कभी भी एक इंच लैंड भी किसी भी देश से नहीं लिया, हमने कभी भी पहले अटैक नहीं किया है और यही हम चाहते हैं कि इसकी वजह से कोई भी जो दूसरा देश है वो हमारे ऊपर अटैक ना करें। तो मतलब एक प्रकार से ये न्यूक्लियर डेटरेंट का काम करेगा। आपको पता होना चाहिए ब्रह्मोस जो है वो न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, न्यूक्लियर को जो है वो कैरी कर सकता है। तो वो उनका एक प्रकार से इंडिकेशन दिया जा रहा था। अब देखिए ये सारी चीजें क्यों हो पा रही हैं, मतलब लखनऊ में क्यों स्टैब्लिश हुआ, क्योंकि मैं आपको बता दूं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा दो हज़ार अठारह में इन्वेस्टर समिट हुआ था, उसमें यहां पर क्रिएट किया गया था defence corridor in UP. Defence corridor मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर रीजन में बहुत सारे डिफेंस इंडस्ट्रीज ये सारी चीजें आ सके। और आप देख पाओगे लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट, झांसी, आगरा, अलीगढ़ नोट्स, ये आपको सब देखने को मिलेगा। आगरा, कानपुर, लखनऊ, चित्रकूट, ये सारे जो रीजन्स हैं, इसके अलावा यहाँ पर पॉइंट नहीं किया गया है, लेकिन अलीगढ़ नोट भी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है। और ये जब पूरा एक्सपो हुआ था, डिफेंस एक्सपो हुआ था लखनऊ में दो हज़ार बीस में, तो बहुत सारी डोमेस्टिक और फॉरेन कंपनीज आई थी और एमओयू साइन किया गया था कि करीब पचास हजार करोड़ का निवेश किया जा सकता है इस पूरे कॉरिडोर के अंदर। और इनफैक्ट सबसे ज्यादा अलीगढ़ में प्रॉमिस किया गया और फिर लखनऊ नोड में भी बहुत से कंपनीज ने इंटरेस्ट दिखाया था। और उसके बाद आप देख सकते हो ट्वेंटी नाइन कंपनीज ने अपना प्रपोजल सबमिट किया कि वो फैक्ट्रीज लगाना चाहते हैं अलीगढ़ के अंदर। लखनऊ में उन्होंने कहा कि ग्यारह कंपनीज इंटरेस्ट दिखा रही थी, झांसी के अंदर छह कंपनीज इंटरेस्ट दिखाई, कानपुर के अंदर आठ कंपनीज ने इंटरेस्ट दिखाया। और इसका इंपैक्ट मैं आपको बताता हूं क्या हुआ है। पिछले तीन साल के अंदर 65 बड़ी कंपनीज ने रिक्वेस्ट किया है लैंड के लिए और धीरे धीरे यहाँ पर लैंड दिया जा रहा है। ऑलरेडी 19 बड़ी कंपनी को लैंड अलॉट हो चुका है 55 हेक्टेयर के आसपास। और अलीगढ़ के अंदर आप देख सकते हो ऑलरेडी 19 कंपनीज ऐसी हैं जिनको लैंड अलॉट हुआ है और 581 करोड़ का यहाँ पर जो ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, दो कंपनीज ने यहाँ पर निवेश कर दिया है। तो एक बड़ा बदलाव हो रहा है डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को लेकर भारत के अंदर, और भी राज्यों को इसको और ज्यादा बेहतर करना चाहिए और इस तरह की पॉलिसीज लाने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये पूरा वीडियो था, आई होप कि समझ में आया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम रशिया की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो रशिया के द्वारा जो इकोलॉजिकल क्लीन रॉकेट बनाया गया, इकोलॉजिकल क्लीन रॉकेट, एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं होगा, ठीक है, तो वो क्या नाम है उसका आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप हो, नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं यहाँ पर राइट आंसर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। और यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.